आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमारा क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि what is a simple pendulum ठीक है, हमें बताना है सिंपल pendulum क्या होता है और expression for the time period and frequency of a simple pendulum ठीक है, हमें ये बताना है। तो पहले हम बताते हैं सिंपल pendulum क्या होता है। सिंपल pendulum ठीक है, इसके लिए कुछ कुछ चीज़ें कैरेक्टरिस्टिक होती है जो सिंपल pendulum की, वो ज़रूर होनी चाहिए, ठीक है। क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है? It is a pendulum in which point mass is suspended suspended to a string, ठीक है। मतलब एक स्ट्रिंग है, ठीक है। सपोज करो ये हमारा ऊपर की वॉल जिससे ये लटका हुआ है, ठीक है, ये हमारी स्ट्रिंग है और ये हमारा पॉइंट मास, ठीक है, उसका मान लो मास है m। अब स्ट्रिंग जो है, स्ट्रिंग्स की भी कुछ प्रॉपर्टी होती है। क्या क्या होती है कि स्ट्रिंग शुड बी वेटलेस, ठीक है, इसका कुछ वेट नहीं होना चाहिए। उसके बाद इट शुड बी इनएक्सटेंसिबल, ठीक है, इसको एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए इसके अंदर, मतलब स्ट्रेच नहीं होनी चाहिए ये, ठीक है। And it should be flexible, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज होती है स्ट्रिंग की, ठीक है। और मास की क्या होती है कि वो पॉइंट मास है और इनको सस्पेंड कर रखा है और they are free to oscillate, ठीक है। And this is free to oscillate, ठीक है। ये होता है एक सिंपल pendulum, ठीक है। तो अब अगर हम बात करें इसके टाइम पीरियड ऑफ फ्रीक्वेंसी निकालने की, ठीक है, टाइम पीरियड ऑफ फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं? हम टाइम पीरियड की बात करते हैं। टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है T is equal to two pi root inertial factor, inertial factor मतलब जो भी इस pendulum को मूव करने की कोशिश कर रहा है वो वाला फैक्टर, ठीक है, inertial factor upon the spring factor, ठीक है, जो भी रिस्टोरिंग फोर्स हमें प्रोवाइड कर रहा है वो वाला, ठीक है। तो अब हम देखते हैं हम कैसे निकाल सकते हैं। तो सपोज करो कि हमारे पास ये pendulum है, ठीक है, ये हमारी वॉल जहाँ से ये सस्पेंडेड है, ठीक है। अब ये उसकी मीन पोजीशन जो नॉर्मल होगी, है ना, इसका इक्विलिब्रियम जो होगा, है ना, इसको हम बोलते हैं सपोज ओ, ठीक है। अभी जो pendulum है सपोज करो वो है एट एन एंगल थीटा, ठीक है, थीटा एंगल पे फ्रॉम ओ, ठीक है, इस पॉइंट को हम बोलते हैं पी, ठीक है, और इसी के अपोजिट एक और साइड वो जा सकता है, है ना, दिस इज ऑल्सो थीटा, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं क्यू, ठीक है। तो जो pendulum का मोशन होगा वो कैसा होगा? pendulum का मोशन होगा कुछ इस टाइप का, ठीक है, तो ऐसे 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 pendulum मूव करेगा, ठीक है? अब हम जहाँ से ये सस्पेंडेड है, इसको पॉइंट ऑफ़ सस्पेंशन एस ले लेते हैं, ठीक है? अब क्या हो रहा है? यहाँ एक पॉइंट मास है जिसका मास क्या है? एम हमें पता है, ठीक है? हमें अभी क्या पता है कि मास ऑफ़ बॉब नीचे हम उस चीज़ को बोलते चलो बॉब ठीक है? तो mass of bob is M ठीक है? और हमें क्या पता है? हम लेते हैं लेंथ ऑफ़ pendulum ठीक है? Pendulum जो लेंथ होगी उसकी वो कितनी होगी? सपोज़ करते हैं हम एल ठीक है? अब जब हमने इस pendulum को थोड़ा सा डिस्प्लेस किया, ठीक है? ओ से टू पी ठीक है? उसने एंगल थीटा बनाया, ठीक है? अब हम क्या बोल सकते हैं? इसके ऊपर बहुत सारे फोर्सेस काम कर रहे हैं, अगर हम इसको छोड़ देंगे तो ठीक है? बहुत सारे फोर्सेस काम कर रहे हैं। कौन कौन से फोर्सेस काम कर रहे हैं वो हम वो देखते हैं, ठीक है? पी पे जो फोर्सेस है वो कौन कौन से है? पहला है डाउनवर्ड फोर्स, ये कौन सा है? एम जी ठीक है? Due to weight of the block, ठीक है? उसके बाद हम बात करते हैं ये वाले एक फोर्स की, ठीक है? जब ये मास इधर है तो ये एक टेंशन क्रिएट कर रहा है, ठीक है? इस स्ट्रिंग में, ठीक है? इस स्ट्रिंग में वो एक टेंशन क्रिएट कर रहा है, वो है हमारी सपोज़ टी, ठीक है? हम इस स्ट्रिंग को थोड़ा सा और एक्सटेंड करते हैं तो ये हमारा एंगल थीटा हो गया, है ना? तो हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ से एक 90 डिग्रीज का बनाते हैं तो ये हमारा जो एंगल हुआ ये है हमारा, दिस इज, अगर हम इस एम जी को कंपोनेंट्स में ब्रेक कर दे तो ये हुआ हमारा एम जी कॉस थीटा, ठीक है? ये वाला जो एरो जा रहा है और जो ये वाला है उसके perpendicular this is sine theta, ठीक है? किसका? एम जी का, ठीक है? हमने इसको कंपोनेंट्स में ब्रेक कर दिया तो ये हमें समझ आ गया कि हमने इसको कंपोनेंट्स में ब्रेक किया, ठीक है? अब अगर हम देखेंगे कि for this to be in equilibrium, ठीक है, हम क्या बोल सकते हैं कि ये स्ट्रिंग टूट नहीं रही है, कुछ हो नहीं रहा इसमें, तो अगर हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाएँगे पी पे, ठीक है, तो हम बोलेंगे एट पॉइंट पी, इस पे हम क्या बोल सकते हैं, इस पे हम बोल सकते हैं कि एम जी कॉस थीटा जो है that is equal to T, है ना, ऑपोजिट ऑपोजिट है, ठीक है। और हमें क्या पता है, हमें इससे समझ आ रहा है कि जो ये एम जी साइन थीटा वाला टर्म है, है ना, ये जो एम जी साइन थीटा वाला टर्म है, ये क्या कर रहा है, ये एक टॉर्क जनरेट कर रहा है फ्रॉम here, ठीक है, इस साइड में टॉर्क, जिससे कि ये पार्टिकल पी जो है ये वापस अपनी पोजीशन ओ पे आ जाए, ठीक है। तो वो ऐसा कुछ एक टॉर्क जनरेट कर रहा है, ठीक है, कौन सा force, M G sine theta, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि जो टॉर्क होगा उसकी वैल्यू क्या होती है, it is force Into the perpendicular distance from its centre है जो भी बोलो, ठीक है? तो इससे हमारा टॉर्क क्या आएगा? टॉर्क हमारा आएगा जो हमें चाहिए torque is equal to minus क्योंकि वो रिस्टोरिंग है, ठीक है? M G sine theta into L ठीक है? L is the perpendicular distance ठीक है? लेंथ ऑफ़ द स्ट्रिंग ठीक है? अब हम अज्यूम करते हैं कि हमने स्ट्रिंग को ज़्यादा हाईली डिस्प्लेस नहीं किया, ठीक है? तो हम क्या बोल सकते हैं कि इफ़ थीटा इज़ स्मॉल ठीक है? अगर हमने थोड़े से थीटा से उसको डिस्प्लेस किया है तो क्या होगा? We can assume that sine theta जो है that is equal to theta है ना? तो इससे हमारे पास क्या आएगा? इससे हम बोल सकते हैं कि जो हमारा टाउ आएगा, वो कितना आएगा हमारा? Minus m g L theta ठीक है? हम इससे क्या बोल सकते हैं? अगर हम इसको ब्रैकेट में ले ले तो हम इससे बना सकते हैं इसकी सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशन की इक्वेशन ठीक है? ये हो गया हमारा type of tau is equal to minus k times of theta ठीक है? This is an equation of this is the equation of equation of simple harmonic motion ठीक है? तो हम क्या बोलते हैं, जो pendulum है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन में मूव करता है और उसका टाइम पीरियड क्या होगा? T is equal to two pi root of हमने ऊपर लिखा था इनर्शियल फैक्टर ठीक है अपॉन स्प्रिंग फैक्टर ठीक है। अब अगर हम बात करें टाइम पीरियड निकालने की तो टाइम पीरियड क्या आएगा? T is equal to two pi root of इसमें इनर्शियल फैक्टर क्या है? इनर्शियल फैक्टर होगा उसका मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया ठीक है? उस बॉब का कितना होगा वो? That will be equal to mass into distance square which is L तो M L square upon spring factor spring factor क्या है? ये जो हमारा के है, ये के कितना है हमारा? This is equal to M G L तो हम डालेंगे एम जी एल तो एम एम कैंसिल हो जाएगा एल का एक कैंसिल हो जाएगा एक से तो हमारा जो टाइम पीरियड आएगा T is equal to two pi root of L by G ठीक है? ये है हमारा टाइम पीरियड जो हम निकाल रहे थे, ठीक है? अब ऐसे अगर हम फ्रीक्वेंसी की बात करें if nu is frequency that is equal to one upon T है ना सिंपली तो इससे हम क्या बोल सकते हैं? Nu is equal to one upon two pi root of G by L okay so we found out the frequency also. So these are the answers. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।